नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yfm security में। और आज आपके लिए ज़बरदस्त एक्सपेरिमेंट मैंने किया है और वो सक्सेसफुल रहा है, यानी कि पाँच साल छः साल पुराने DVR पे वाईफाई वाला रिसीवर जो है वो चल रहा है, काम कर रहा है, ऑन वी प्रोटोकॉल काम कर रहा है, यानी कि आप उस hikvision के DVR को जो है XVR आप कह सकते हैं, और वो कंपेटेबल दूसरे ब्रांड के भी DVR के लिए, यानी कि DVR टू DVR आप जोड़ना चाहते हैं तो आप सी प्लस डवा में भी जोड़ सकते हैं, यानी कि वह ऑनविप प्रोटोकॉल सपोर्ट करता है, यानी कि ऑनविप को जो भी सपोर्ट करता है वहाँ पे वो ऐड भी हो सकता है। बिल्कुल ही नया, कभी हमने सोचा नहीं था। सभी तरह के DVR hikvision के जिसके लास्ट में चाहे कोई भी मॉडल हो, जिसके लास्ट में F है, लास्ट में K है, किसी भी मॉडल नंबर के लास्ट में F या K हो सपोर्ट करेगा, चाहे इको हो ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एक मेगापिक्सल दो मेगापिक्सल कोई भी हो चलेगा, जो भी सपोर्ट करता हो DVR उसमें यह सिस्टम काम करेगा। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आदिम जाति जमाना का मॉडल नंबर आप देख लीजिए, ठीक है, मॉडल नंबर देख लीजिए। ये मॉडल नंबर क्या है, seven one zero eight H G H I F one, ठीक है। और ये काफ़ी पुराना है, ठीक है, यह काफ़ी पुराना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस पर कैसे वाईफाई का ये चलेगा, क्योंकि अब तक तो जो वाईफाई जो सपोर्ट करता है वो हम लोग जान ही रहे हैं कि क्या-क्या कहानी है। अब ये firmware का डायरेक्टरी है जो आ, आपको मेरा firmware वाले वीडियो से लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप यहाँ आ सकते हैं। अब मैंने क्या किया है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर F X, H G H I F X, ये आप देख रहे होंगे H G H I F X जहाँ पर कर्सर है, इसको मैंने ओपन किया। अब यहाँ पर आप देख लीजिए support H point two six four plus, support H point two six four plus. अब ये HQHI का सबसे लास्ट में ये देख लीजिए, ये दिया हुआ है आपका वाईफाई सपोर्ट के लिए, ठीक है। तो आ, सिंपल सी बात है कि वाईफाई का जो नया आ रहा है, नया जो सॉफ्टवेयर है, सब लोग जाने कि उसमें सपोर्ट करेगा, उसमें सपोर्ट करेगा जो एच वी आर फोर वाला जो आ रहा है। बट यहाँ पे देख लीजिए क्या ट्विस्ट हुआ। यहाँ पे ये आपका जो तीन firmware है, ये ऊपर वाला जो है आपका थर्टी फाइव, ये चार चैनल का एफ वन का कोई भी मॉडल हो, ठीक है, एच जी एच आई हो, कोई भी हो, लास्ट में एफ रहना चाहिए, एफ वाले के लिए ये। फिर देखिए के फिफ्टी सिक्स है, के फिफ्टी सेवन है, है ना, ये आपका चार, आठ और सोलह का है। इसको मैंने डाउनलोड कर लिया और उसको मैंने ट्राई किया जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो वहाँ से वो अपडेट हो गया। यही चीज़ आप आगे भी कर सकते हैं। अब चलिए आगे देखते हैं, ये वाला, ये वाला आप देख रहे हैं एच जी एच आई, जैसे आप इसको क्लिक करते हैं, ठीक है, जैसे आप इसको क्लिक करते देख लीजिए यहाँ पर सिंपल सा दिया हुआ है, देख लीजिए ये सपोर्ट वाईफाई फंक्शन है और ये सपोर्ट जो जी फोर पॉइंट ज़ीरो वाले के लिए जिसमें नहीं है, तो आप इसको डाउनलोड करके आप ये वाला आप कर सकते हैं। ये जो है आपका H Q H I K, H U H I K, H G H I K, ठीक है, यानी के सीरीज वाले के लिए यहाँ पे दिया हुआ है, एफ सीरीज वाले के लिए यहाँ पर दिया हुआ है। तो चलिए ये DVR को आप देख लीजिए, यह DVR बहुत पुराना है, 2016 का ये मॉडल है, ठीक है। और ये देख लीजिए आपका यहाँ पर ऊपर में वैन का कहीं ऑप्शन नहीं है, ये firmware आप देख लीजिए और ये मॉडल नंबर सीरियल नंबर देख लीजिए, ठीक है। अब मैं इसमें अपग्रेड करता हूँ उस firmware को। देखिए यहाँ पर तीन firmware है, मैंने चार या मैंने चार आठ सोलह तीनों का मैंने किया क्योंकि वहाँ कुछ लिखा नहीं था। देखते हैं पहले वाला firmware को अपग्रेड करके कि होता है कि नहीं, ठीक है। तो अपग्रेडिंग फेल्ड लिख चुका है, तो दूसरा वाला मैं करके देखता हूँ क्योंकि ये एक्सपेरिमेंट हो रहा है। सक्सेस हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं। तो चलिए ये दूसरा वाला जब मैं कर रहा हूँ, चूँकि ये आठ चैनल का है, आई होप ये हो जाना चाहिए। और हाँ ये हो गया और ये हो रहा। और देखते हैं कि इसमें क्या कुछ नया देखने को मिलेगा। और निश्चित तौर पे अगर ये firmware अपग्रेड हो रहा है तो इसमें वाईफाई का ऑप्शन आ जाएगा। अब देखना यह है कि वाईफाई का ऑप्शन आने के बाद और क्या-क्या नई ऑप्शन इसमें आते हैं। इस DVR में XVR के कितने फीचर्स जुड़ पाते हैं, यह बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए। मैं कह कह रहा हूँ कि जो एफ वन का जो सीरीज़ है उसके लिए मैंने ये आपको करके दिखा रहा हूँ, तो आप देख लीजिए कि ये चीज़ें कितनी ज़्यादा जो है अपडेट दे पाती है इस DVR को। जाहिर सी बात है कि रिबूट होता है, रिबूट होने के बाद कुछ इस प्रकार से आया, ठीक है। आठ का ये DVR है और देखते हैं कि इसमें क्या बदलाव आता है। और सबसे पहले कॉन्फ़िगरेशन में जाते हैं, नेटवर्क को छेड़ते हैं, देखते हैं। और यहाँ पर प्लेटफॉर्म एक्सेस नेट, ये देखिए वाईफाई का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे इनेबल कीजिएगा, वाईफाई रिसीवर लगाइएगा और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। यानी कि वाईफाई रिसीवर अब ये सपोर्ट करता है। अगर वाईफाई रिसीवर सपोर्ट करता है तो फिर अब देख लीजिए यही firmware था, यही मॉडल नंबर, देखिए firmware ये बदल चुका है बिल्कुल से। 2019 का firmware आ गया जबकि 2016 का था। सीरियल नंबर मॉडल नंबर वही है। अब देखते हैं कि इसमें क्या-क्या बदलाव आते हैं। और मुझे खुद हैरानी हो रही है, जहाँ तक मैंने कंपनी से भी बात की थी, कंपनी का कहना था कि इको वाले में और के वाले में जितने भी हैं उसमें सपोर्ट करेगा, बट ये पुराना H G H I F one वाले में होगा कि नहीं होगा, क्योंकि ये वन एम पी का DVR है। देख लीजिए यहाँ पर ऑनवीव का भी आ गया है, सिस्टम सर्विसेज में आईपी कैमरा एक्टिवेशन का ही है। तो, अ, आईपी कैमरा हालांकि इसमें पहले से ये था, बट ये ऑनविप नहीं था, ऑनविप भी आ गया। सिर्फ वाईफाई वाला अपडेट नहीं हुआ इसमें, इसमें ऑनविप का भी अपडेट हो गया। इसका मतलब साफ है कि ये दूसरे जो ब्रांड के कैमरे भी अब इसमें सपोर्ट करेंगे आईपी कैमरे। ये एक काफ़ी बेहतरीन चीज़ है। अब आप प्लेटफॉर्म एक्सेस में जो ये चीज़ें जो है बदलते हुए कुछ दिखाई पड़ रही है, आप यहाँ पर देख लीजिए कि प्रेफर्ड डीएनएस सर्वर और डिफ़ॉल्ट रूट जो है लैन वन दिया, हालांकि इसमें एक ही लैन पोर्ट है तो लैन वन दिया। और ये चीज़ें भी बदल गई चूँकि ये डिफ़ॉल्ट रूट जो है नहीं पहले आता था। हालांकि प्लेटफॉर्म एक्सेस पे वही चीज़ें हैं सारी, इस पे बदलाव नहीं हुई है। और बाकी चीज़ों को मैं देखता हूँ तो लगभग वही है। और ये वाईफाई का एक नया सेगमेंट जुड़ा है जिसका इंतज़ार आप सभी को था, ठीक है। अब ये अपडेट में लोग डरते हैं, मैं भी डर रहा था, पता नहीं क्या होगा, होगा होगा नहीं होगा नहीं होगा, बट ये हो गया। अब देखिए ये इसका भी जो, अ, कैमरे का जो मेन्यू वगैरह जो है, ओएसडी मेन्यू और पीटीजेड की सेटिंग्स वगैरह को आप देख लीजिए, लिंक्ड मेथड देखिए, काफ़ी कुछ बदलाव इस पे भी आया है। ये देखिए PTZ parameters, omnicast control, iris वगैरह जैसे आप सेट करते हैं जो ब्लर होता है, तो ये चीज़ें आ गई जबकि ये पहले नहीं थी। तो ये, अ, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, आप भी ये चीज़ कर सकते हैं। सिस्टम सर्विसेज में ये ऑनवीफ, आईपी कैमरा सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं और ये निश्चित तौर पे बिल्कुल से अलग है। और आप अगर ऐप सीरीज के एनवीआर हो या फिर ऐप सीरीज का DVR हो पुराने ज़माने का, बहुत पुराना, तो उसमें देख लीजिए वहाँ पर ऑप्शन ऊपर में एक वैन का ऑप्शन आ गया है जो कि पहले नहीं था। जब पहला पेज आप देख लीजिए एक दो सेकंड तीन सेकंड में वैन का ऑप्शन है, इसमें वैन का भी ऑप्शन आ गया। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा, आप इसका लाभ भी।